आज आपको मैंने प्रोग्राम के शुरू में बताया था कि हाइपरटेंशन का आलमी दिन मनाया जा रहा है, वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे है और इस दिन को मनाने का मकसद जो होता है वो है ज़हनी दबाव को, फ्रस्ट्रेशन को ख़त्म किया जाए, स्ट्रेस से दूर रहें, ये सारी चीज़ें it's leads to a you know heart stroke. तो उससे आगाही का, अवेयरनेस पैदा करने का दिन है। तो दुनिया भर में सबसे ज़्यादा जो अमवात होती है ना, डेथ रेट जो सबसे ज़्यादा बढ़ता है वो High Blood Pressure की वजह से बढ़ता है, क्योंकि सम टाइम ये आपको ब्रेन हैमरेज करता है, सम टाइम आपके किडनीज फेल कर देता है, सम टाइम इतना सीवियर किस्म का हार्ट अटैक होता है कि झटके में आप अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं। तो बेहतर ये है कि अपने दिल का ख्याल रखें। दिल का ख्याल वैसे भी रखना चाहिए, हर किसी से दिल नहीं लगाना चाहिए। सबसे बड़ी ख़राबी ये होती है कि जब आप हर किसी से दिल खराब लगा लेते हैं तो उससे फिर आपको ज़ाहिर है स्ट्रेस में रहते हैं। तो स्ट्रेस से बचना किस तरह है कि जिससे कि हम इन बीमारियों से महफूज रहें, ख़ुद को मोटिवेट कैसे रखना है, इस पर बात करने के लिए इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं dr javed iqbal साहब, जिस वक्त हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए।
जी शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, शुक्रिया।
अच्छा डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब बड़ी उम्र के लोगों के बारे में अगर बात की जाए तो हम अक्सर ये देखते हैं कि जी एक मखसूस एज होती है, उसके बाद हम ब्लड प्रेशर का शिकार हो जाते हैं, लेकिन हम बिल्कुल इस चीज़ पर गौर नहीं करते कि उस मखसूस एज से पहले की जो एज हमने गुजारी होती है उसमें बहुत सारे काम ऐसे किए होते हैं जो कि उस एज में जाके ख़राबी का बायस बनते हैं। तो आपके ख्याल में वो क्या ख़राबी है, ख़ासतौर पर पाकिस्तानी अवाम की मैं बात करूँगी जो कि मुआशी हालात की वजह से परेशान तो रहती है, लेकिन कुछ कल्चरल प्रॉब्लम्स भी हैं जो कि शायद वेस्ट में नहीं है, यहाँ पे ज़्यादा है, तो हम लोग हार्ट अटैक का शिकार होते हैं और हर वक्त एक परेशानी का शिकार रहते हैं।
इसमें जो सबसे अहम बात है ना वो ये है कि अगर आप सर्वे करें और पाकिस्तान की पॉपुलेशन से सिर्फ ये पूछें कि आपने आखिरी दफ़ा अपना ब्लड प्रेशर कब चेक कराया था, तो आप हैरान होंगे कि 60-70% लोगों ने कभी अपना ब्लड प्रेशर चेक नहीं करवाया। तो सबसे अहम चीज़ तो ये है कि ये पता करना कि मेरा ब्लड प्रेशर है या नहीं है। हमने एक छोटी सी स्टडी की थी और उस स्टडी में हमें ये पता चला कि इवन पढ़े लिखे लोग, समझदार, बज़ाहिर वाकिफ लोग, हत्ता कि उसमें कुछ डॉक्टर भी थे जिन्होंने कभी अपना ब्लड प्रेशर चेक नहीं कराया था। लिहाजा पहले तो अहम बात यह है कि आपके घर में जितने अहबाब हैं, आप जिस दफ्तर में काम करते हैं और अगर आप उसके सरबराह हैं तो आपके अंडर जितने लोग काम करते हैं उनका ब्लड प्रेशर चेक कीजिए। और आप हैरान होंगे कि बहुत सारे ऐसे लोग जिनको बज़ाहिर कोई सिम्टम नहीं था, उनको ब्लड प्रेशर होगा। और अगर वो उस ब्लड प्रेशर का इलाज बर वक्त करना शुरू कर दें तो वो सारी बीमारियां जिनका आपने जिक्र किया, मसलन गुर्दों की बीमारियां, मसलन आंखों से बीनाई के ख़त्म हो जाने की बीमारियां, फालिज का ख़तरा, हार्ट अटैक का ख़तरा और ये सारे ख़तरात जो हैं इनसे बचा जा सकता है। तो सबसे अहम चीज़, बुनियादी चीज़ ये पता करना है कि मुझे ब्लड प्रेशर है कि नहीं है। उसके बाद फिर बाकी दूसरी बातें आती हैं।
नहीं, लेकिन इसमें डॉक्टर साहब एक चीज़ और भी तो है ना, हमारे यहाँ एक ये बहुत अजीब सा कल्चर एक है अपनी सेहत को लेकर कि हम एक दौड़ में लगे हुए हैं, अगर हमें हल्का फुल्का सर दर्द हो, हमें चक्कर आए या फिर हम कुछ अच्छा महसूस ना करें तो हम उसको इग्नोर करते हैं, फॉर ग्रांटेड लेते हैं कि हाँ थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा, पानी पी लो, शरबत पी लो, लीमू खा लो और सकंजबीन पी लो।
जी।
ये जो एक हमारी अप्रोच है ये कितनी गलत है।
जी। जी, बिल्कुल आपने सही कहा कि मुस- जो एक मुसद्दका एक मुस्तनद डॉक्टर है, उससे राब्ता करना ज़रूरी है। और ये जो मोटी-मोटी 3-4 बीमारियाँ हैं ना जो जैसे ब्लड प्रेशर है और शुगर है, डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर, इन चीज़ों के बारे में तो जब तक आप टेस्ट नहीं करेंगे तो पता नहीं चलेगा। ये साइलेंट किलर्स हैं ना। बहुत सारे मरीज़ ऐसे होंगे कि उनको ब्लड प्रेशर का पता उस वक़्त लगेगा जब उनको हार्ट अटैक हो चुका होगा और ब्लड प्रेशर उनका कई सालों से होगा। तो जैसे आप कह रहे हैं कि अगर किसी शख्स को कोई भी अलामत जिस्मानी बीमारी की मालूम होती है, जैसे बदहज़मी है जो कि कुछ अरसा चल रही है और ठीक नहीं हो रही, किसी शख्स का वज़न गिर रहा है और वो ठीक नहीं हो रहा, किसी शख्स को डायरिया हुआ हुआ है, किसी शख्स को हल्का-हल्का बुखार रहता है, किसी को सर में दर्द रहता है, तो कोई भी जिस्मानी अलामत जो कि आम किसी थोड़े बहुत इलाज से ठीक नहीं हो रही, वो इस बात की मुतकाज़ी है कि फ़ौरी तौर पर मुस्तनद डॉक्टर से राब्ता किया जाए।
बिल्कुल आपने ठीक कहा और ये बड़ी कॉमन सी बातें हैं जो कि मेरा ख्याल है कि हर हर किसी को मालूम है कि हमें हेल्दी खाना है, नींद पूरी करनी है, अपनी सेहत को प्रेफरेंस देनी है, चेक एंड बैलेंस रखना है और तनाव से हमें दूर रहना है। अब ये तो हो गई वो चीज़ें जो आपने बताई हैं कि भी हमें ब्लड प्रेशर का ख्याल रखना है और अपने मुआलिज से राब्ते में रहना है अगर हम कुछ बेहतर महसूस नहीं कर रहे वो चीज़ प्रोलॉन्ग हो रही है। अब जनाब आ जाते हैं दूसरे मुद्दे पर। देखिए डॉक्टर साहब, ये सभी जानते हैं कि जो ख्वाहिशात होती हैं ना, इनकी तो कोई लिमिट नहीं है, एक ख्वाहिश पूरी होगी तो दूसरी ख्वाहिश, और इसी वजह से इंसान एक दौड़ में रहता है कि अब ये कर लूँ, ये नहीं तो ये कर लूँ, बेहतर से बेहतर। ठीक है, बाज़ औक़ात तो हम कहते हैं कि ज़िंदगी में कामयाबी के लिए ज़रूरी है, लेकिन सम टाइम हम बहुत आउट ऑफ द वे चले जाते हैं कि वो चीज़ हमारी सेहत की ख़राबी का बायस बनने लगती है। कुछ लोगों की अप्रोच ये होती है कि भाई आप नॉर्मल सा खाएं, अगर आपके पास सोने के लिए बिस्तर है, अपनी छत है, काफ़ी है, तो इसके बाद आपको इतनी दौड़ लगाने की ज़रूरत नहीं है। मतलब लेकिन मोस्टली लोग ये करते हैं कि बस वो बेहतर से बेहतर के चक्कर में ना बस परेशान ही रहते हैं। मैं चाहूंगी उनके लिए आप क्या राय रखते हैं, उनको किस तरह समझाएंगे कि भाई जो है सब्र करो, काफ़ी है।
देखो बेटा, इसका ये जो आपको जो कुछ आप बता रही हो ना, ये सारा का सारा अलामात हैं, ये बीमारी असल नहीं है। असल बीमारी जो है वो हमारी तरबियत का फुक़दान है। आप हैरान होंगी कि जब बच्चा पैदा होता है तो पैदा होने से 5 से 7 साल की उम्र तक उसकी ज़िंदगी का पैटर्न जो है वो डेवलप हो जाता है। तो इसलिए हम तो बहुत अरसे से इस पर बात पर बहुत ज़ोर दे रहे हैं कि हमारे घरों के माहौल के अंदर, हमारे बच्चों की तरबियत के माहौल के अंदर ये बात नज़र आनी चाहिए घरों के अंदर कि लोग कनात पसंद हैं, लोग सादगी पसंद हैं, लोग बाकिरदार हैं, लोग सच्चे हैं, लोग ईमानदार हैं, लोग जो हैं रिश्तों की कदर करने वाले हैं। ये तमाम चीज़ें जो आप अच्छी बातें बता रही हैं, जो स आपके ख़्याल में एडल्ट्स के अंदर डेवलप होनी चाहिए, एडल्ट्स के अंदर चेंज लाना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि जो एक्सटर्नल प्रेशर्स हैं, वो उनको इन्फ्लुएंस करते रहते हैं। लेकिन जो बच्चे हैं, अगर हम अपने घर में पेरेंटिंग के प्रिंसिपल्स को जानते हों और हमारे घर में ब जो हमारे घर का माहौल है, वो इस तरह का हो कि जिसमें ये तमाम चीज़ें सिखाई जाएँ, तो वो बच्चे फिर सारी ज़िंदगी उस तरीके से ज़िंदगी गुज़ारते हैं। तो ये तो है प्रिवेंटिव काम। बाकी ज़ाहिर है हर शख़्स को अपने आप को देखना चाहिए, उसको ये देखना चाहिए कि वो फ़ानी है, उसको ये देखना चाहिए कि इस दुनिया में वो जो कुछ भी कर ले उसको आखिर एक दिन छोड़कर जाना है।
बिल्कुल बेशक,
और हम और हम एक बहुत बड़ी कन्फ्यूजन का शिकार हैं, वो हम क्वालिटी ऑफ लाइफ और स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ में फ़र्क नहीं महसूस कर सकते। हम स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ को क्वालिटी ऑफ लाइफ समझते हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है।
यानी मेरे पास बहुत बड़ी मेरे पास बहुत बड़ी गाड़ी होगी तो ये मैं सक्सेसफुल हूँ। असल चीज़ ये है कि मैं इतना स्ट्रांग हूँ और सेहतमंद हूँ कि मैं पैदल भी जा सकता हूँ। तो क्वालिटी ऑफ लाइफ
बिल्कुल आपने बड़ी अच्छी बात की है। काश कि हम इस फर्क को समझें और इस पर कुछ काम शुरू करें और आज से शुरू करें, अगर हम आज ही ये बात सुन रहे हैं।
जी, तो ये है कि क्वालिटी ऑफ जी।
बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर जावेद, आप मेरे साथ मौजूद रहे और आपने इस हवाले से अपनी राय Precisely आपने ना वो कहते हैं ना समंदर को कूजे में बंद कर देना, बिल्कुल वैसे ही आपने ये ये चीज़ हमें समझाई है।
Thank you. You. Thank you.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।